बच्चन साहब के करियर में, बच्चन साहब ने करियर शुरु गया था, उनका एक इमेज बना था, रॉमैंटिक एंड सीरियस जब उनोंने आनंद किया था, नमक हराम किया था और अभिमान उसके बाद एंग्री है, यांग मैं हो गया, दिवार, जंजीर और सब धमाम गुन लेकिन अगर वो खयाम साब का म्यूजिक एंड कॉंबिनेशन नहीं होता तो अमिता पच्छन का वो जो इमेज आया एक पुएट लेकिन पुएट कभी गाना नहीं गाता लेकिन पहली बार ऐसा लगा कभी कभी में एक पुएट एक शायर ना रहा है हम एक पूरी फिल्म के तीन फिल्मे मन जाएंगी अगर बात करना सुन्हुदा को खियाम साब जो फ़्जान फोड़ की काई प्रूटी हम भी खार रहे हैं जहां काम करते हैं जहां जिनसे हम सीब्से उन तालीम लेता हैं जिनसे उनसे इंसपार होते हैं इवेंचिली आज मिजिशन्स या अज प्रफेशनल वही हमारी फैमिली बन जाते हैं हम लोग बैट के आपस में ख्याम साब की यादों में को जाते हैं और ये वोही है आज की शाम ख्याम साब की यादे हैं नजर आती है हमें हमेरी कौर्ट ही में हमने डिसाइड गिया के चलो हम सब को बलाते हैं और ये इसलिबेट कर देओं के ख्याम साब से मेरा रिश्टा कुछ बहुत ही अलग रिश्टा का था हमारी फैम्ली यह है और खयाम सहाब कि वैसे कोई इतने जादा संबंधी रिश्टदार नहीं है जो मेरी खियास्वाइब का बुरा दायत हुऊ तो तो तु तो तरलग जी या केले उठाया है और मैं तो क्योंकि तरगल जी इसे बहुत प्यार घरता हूँ और मैं उसलिए मैं नके साथ में जुड़ा रहा और ख्याम सहाब के साथ में खासतों सब्मद्दी है कि इस जनरेशन का अकेला मैं ही सिंगर हुआ जसने उनके साथ में काम किया हुआ है मैंने उनके साथ में अभी तो साल पहले काना गाया था और वैसे भी जब मैं टेलिविजन शो करता था तो उनसे मेरा मिलना जुलना होता रहता था काफी हमारे अच्छी जान पहचान तो थी ही मुझसे बड़े हैं बहुत मेरे पापा उनके गाने सुनके गाके बड़े हुए हैं सुपो हमारी सीजिर भी है हमारा परिवार भी है एज़ फैमली हमें लगा कि अगर हम नहीं करेंगे तो फिर कौन करेगा तो कोई और तो आए गाले हैं और से हमने सुचा कि इतने बड़े आदमी इनकी जिन्दगी इनने अच्छी जिए और खुब जिसे कहते हैं पोर् हम लोग सेलबरेटी करें उनकी जाने का दुख ना मनाए और इसलिए हम लोग सब यहां पर मौचूद हैं अभी चल रहा है समेशो मैं यह फिर को एंसाइड चेक क्या हो रहा है और अभी कोई खयाम साहब के जाने का उतना ही गम नहीं है जितने खुशे के खयाम साहब हमेशा हमारे साथ रहेंगे इस तरह के शक्स कभी यह सिर्फ आते हैं और हमको कुछ दे कि उनका एक टाइम पीरिड होता है लिमिटेशन होता कि बस आया हमको दे के चले गए अब वो जहां पर भी रहोंगे वहां पर भी दे रहोंगे तो हमेशा दिया गिवस एंड आल्व अबीत रहें है और बहुत कम फिल पे कि उन्होंने जितनी बी जितने भी गानें के सुपर सुपर डॉपर एड है और मुझे खुद पता नहीं तो ऊब गानों का फैन था लेकिन मुझे आज कुछ आज पता आ रहे हैं ये भी पहयां साब का हर neज्य भी पहयां साब कि भुकल हुआ तो तैयार होते हैं, हमारे जितने भी इशोर गार अभी साभ है, जबी इंकी बरसी होती है, बहुत अन्य मसी रेगनेंस है, तो हम लोग कोई न पोई, में दुनिया के किसी न किसी पोने है, हम लोग उनको तरिदी देते हैं, और खायाम साथ को प्रियोट देना बड़ बड़ा आनर है।